Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल्स मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। कुछ लोगों ने मुझसे कहा था कि मैं एंजल्स नंबर पर वीडियो बनाऊं, तो आज का मेरा विषय है एंजल नंबर 22222 या 33333 क्यों दिखाई देते हैं। प्रियो, डिवाइन अपने चुने हुए लोगों से बात करने के लिए बहुत सी बातों का सहारा लेते हैं। उसे एंजल्स नंबर भी कहा जाता है। जब आपकी अवेकनिंग हो रही होती है तो बहुत ज़्यादा सिंक्रोनिसिटी होती है, अलग-अलग तरह के नंबर दिखाई देते हैं, पर हर एक नंबर का अपना एक अर्थ होता है। एंजल नंबर एक तरीका है कनेक्ट होने का डिवाइन से। डिवाइन आपसे कन्वर्सेशन कर रहे हैं, आपसे बात कर रहे हैं। उस वक्त आपको ध्यान देना है कि वो किस बात पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं या एंजल्स आपके पास कौन सा संदेश लेकर आए हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे नंबर 2 एंड 3 की, जो रिपीटेड दिखाई देते हैं। कभी-कभी ये डबल, ट्रिपल या 4 टाइम्स भी दिखाई देते हैं। यदि इनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है तो इसका अर्थ है कि डिवाइन बहुत ही प्रबल रूप से, सशक्त रूप से अपनी प्रभावी बातों को आप तक पहुंचा रहे हैं एंजल्स के माध्यम से। तो इन बातों को आपको समझना है। तो नंबर 2 के विषय में हम जानते हैं कि अंक ज्योतिष में नंबर 2 को चंद्र ग्रह के द्वारा संचालित माना जाता है, यानी कि मून, जो मन का कारक है और आपके सबकॉन्शियस माइंड को रिप्रेजेंट करता है। आपका चेतन मन, कॉन्शियस माइंड, जो सिर्फ वर्तमान की बातों को जानता है, लेकिन आपका अवचेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड, वो सब कुछ जानता है। इनफैक्ट पिछले जन्मों की सारी बातें, आपके जन्मों जन्मों की बातें आपके सबकॉन्शियस माइंड में, आपके इमोशन, आपकी फीलिंग्स, आपकी वो सारी मेमोरीज उसमें स्टोर है। आपके सबकॉन्शियस माइंड को सब कुछ पता है और उसके पास सारे जवाब हैं जो आप चाहते हैं। उसी प्रकार नंबर 2 जब डबल या ट्रिपल दिखना शुरू हो जाता है, इसका अर्थ है कि आपका सबकॉन्शियस माइंड अवेकनिंग के मार्ग में है, आपका इंट्यूशन पावर बढ़ रहा है। ध्यान दीजिए, अलर्ट हो जाइए, डिवाइन कहते हैं। नंबर 2 रिप्रेजेंट करता है आपके इमोशन, आपकी क्रिएटिविटी, आपकी फीलिंग को। तो यदि आपके मन में किसी प्रकार का प्रश्न है कि जो काम आप कर रहे हैं वो बनेगा या नहीं, तो डिवाइन यहाँ पर कहते हैं कि अपने इंट्यूशन पर फेथ रखिए। जो आप काम कर रहे हैं वो सही है, आप सही दिशा में कार्य कर रहे हैं, उस पर निर्णय लें, उसी के साथ चले।
जब डबल टू या ट्रिपल टू बहुत ज़्यादा आपको दिखाई दे तो आपको अपनी क्रिएटिविटी पर काम करने की आवश्यकता है। डिवाइन गाइड कर रहे हैं कि सभी चीज़ें लाइनअप है, सिर्फ आप विश्वास रखें। और डिवाइन का कहना है कि you are in the right path, चिंता न करें, सब कुछ सही है और सब कुछ अच्छा ही होगा। डिवाइन कहते हैं आप पॉजिटिव वे में चल रहे हैं, डिवाइन आपके साथ है, वो आपके लिए काम कर रहे हैं। अपने विचारों पर ध्यान दीजिए, आपके थॉट्स, आपके प्लान, आपने बहुत समय पहले जो योजना बनाई थी वो पूरा होने जा रहा है। डिवाइन कहते हैं ये समय है कि आप उसका सदुपयोग करें, समय का आदर करें, क्योंकि समय किसी के लिए नहीं रुकता। अपने इमोशन को संभालें, उसे नियंत्रण में रखिए। एंगर, लव, फियर, ये सभी इमोशन ही तो है, अतः इसे बैलेंस रखें, न ज़्यादा न कम, समान रूप से, तभी आप डिवाइन से अलाइन हो पाएंगे। डिवाइन आपकी ओर अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप दुनिया की समस्त चीज़ों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकते हैं। और आपको अपनी क्रिएटिविटी पर ध्यान देने की ज़रूरत है। आपका टैलेंट, आपका स्किल्स जो आपको आपके सोल पर्पस तक पहुंचाएगा, उसको वक्त दीजिए, उस पर काम कीजिए। एक बिग ट्रांसफॉर्मेशन है, एक नया फेस, एक नया अध्याय प्रारंभ होने जा रहा है आपकी लाइफ में। पॉजिटिव रहिए, निगेटिविटी से बचिए और बैलेंस रहिए। अब बात करते हैं नंबर थ्री के बारे में, जो रिपीटेड दिखाई देते हैं, डबल थ्री, ट्रिपल थ्री या फोर टाइम थ्री, पर ज़्यादातर ट्रिपल थ्री दिखाई देते हैं। इसका क्या अर्थ है? नंबर थ्री के ग्रह स्वामी हैं बृहस्पति, जुपिटर यानी गुरु, जो ग्रहों में सबसे बड़ा है। और गुरु शब्द से अर्थ है स्वामी। नंबर थ्री को जब लिखा जाता है तो ये ओम की तरह दिखाई देता है, जिसका संबंध है ट्रिनिटी से। ट्रिनिटी का अर्थ है त्रिदेव, त्रिमूर्ति या त्रितत्व, यानी कि इसे हिंदू धर्म में कहा जाता है कि सृष्टि को जब रचा गया तो इसके निर्माता ब्रह्मा, विष्णु, महेश जो त्रिदेव हैं वो हैं। उसी प्रकार ईसाइयत में ट्रिनिटी को पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम से बताया जाता है। तो यहाँ पर भी तीन ही दिखाई देते हैं।
लेकिन अलग-अलग धर्मों में इसे किसी भी रूप में बताया जाए, लेकिन इसका अर्थ तीन ही है। और ये तीन तत्व जो कि एक ही एनर्जी है, यानी एक ही आत्मा है, एक ही परमात्मा है, और वही है ऑलमाइटी गॉड, वही है डिवाइन, यानी कि एक ही शक्ति, सबका मालिक एक, जो इस सृष्टि के रचनाकार हैं, जो इस सृष्टि के रचयिता है, समस्त मानव को रचने वाले, उसी सृष्टिकर्ता को ट्रिनिटी कहा गया है, जो दिखाई तो देते हैं तीन रूपों में, लेकिन उनका अस्तित्व एक ही है। नंबर थ्री का बहुत बड़ा आध्यात्मिक कारण है प्रियो, क्योंकि बाइबल में लिखा है जीसस मृत्यु के तीन दिन बाद जी उठे, और बहुत से धर्मशास्त्रों में बार-बार तीन नंबर को दर्शाया गया है। इसका अर्थ एसेंशन भी है, यानी कि आरोहण, उद्धार। नंबर थ्री जब आपको रिपीटेड दिखाई दे तो ये ट्रिनिटी को दर्शाता है, और ट्रिनिटी यानी कि त्रिएक परमेश्वर, यानी कि एक ही ईश्वर जो पूरे ब्रह्मांड को रचने वाला है, पूरे मनुष्य जाति को रचने वाला है और जो पूरी सृष्टि को चला रहा है। जब नंबर थ्री को तीन बार देखा जाए ट्रिपल थ्री के रूप में, थ्री प्लस थ्री प्लस थ्री, तो इसका योग होता है नाइन, और नाइन एक यूनिवर्सल नंबर है, ये डिवाइन से कनेक्ट है। तो जब आप इस नंबर को देखते हैं तो समझिए कि आपके एंजल्स, आपके ascended master like Buddha, Jesus आपको गाइड कर रहे हैं, आपके आसपास हैं, वो आपसे बात कर रहे हैं, वो आपको सही रास्ता दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर आपको अपने भीतर की आवाज़ को सुनने की आवश्यकता है, अपने विचारों को टटोलने की आवश्यकता है कि आपके विचार वहाँ पर क्या चल रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके अंदर जो प्रश्न चल रहे हैं उसका जवाब वहाँ पर है। कोई ना कोई ऐसे साइन वहाँ पर दिए जा रहे हैं जो आपको आपके जवाब तक पहुँचा देंगे। नंबर थ्री दर्शाता है आपकी शक्ति, आपके साहस व दृढ़ता को, आपका दृढ़ निश्चय, जो कि ग्रह जुपिटर यानी गुरु का एक स्वभाव है, दृढ़ निश्चय।
Triple three balance, harmony, spirituality, creativity और कम्युनिकेशन को रिप्रेजेंट करता है। आपके एंजल्स कह रहे हैं कि जिस काम में आप हार्ड वर्क कर रहे हैं वो पूरा होगा, उसमें आपको सक्सेस मिलेगा, उसमें लगे रहिए, लक्ष्य तक पहुंचिए। आप प्रोटेक्ट हैं, हम आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। स्वयं डिवाइन जो आपके साथ है, आपके आसपास है, वो आपके लिए काम कर रहे हैं। आप जो भी काम कर रहे हैं उसे विश्वास से कीजिए। बिलीव इन द गॉड, क्योंकि नंबर थ्री एक डिवाइन से कनेक्ट नंबर है और ये दर्शाता है कि डिवाइन ब्रह्मांडीय पावर आपके साथ है और आपके लिए काम कर रहा है। नंबर थ्री जो दर्शाता है स्पिरिचुअलिटी को भी, जो माइंड बॉडी सोल जो संख्या में तीन दिखाई देते हैं, उसे अलाइन करने की आवश्यकता है। मेंटली, फिजिकली या स्पिरिचुअल लेवल पर स्वयं को बैलेंस कीजिए, स्वयं से जुड़िए। डिवाइन कहते हैं कि जब आप माइंड बॉडी सोल को अलाइन करेंगे तभी आप हाई वाइब्रेशन में आ सकते हैं, आध्यात्मिक रूप से आगे बढ़ सकते हैं। जबकि प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर ये भी संख्या में तीन दिखाई देते हैं, लेकिन पास्ट और फ्यूचर के बारे में विचार मत कीजिए, क्योंकि पास्ट आपको पुरानी यादों में, पेन में ले जाएगा और फ्यूचर आपको चिंता में डालेगा। तो सिर्फ वर्तमान में रहकर खुद पर काम करना है, अपने टैलेंट को पहचानना है, अपने क्रिएटिव पार्ट पर काम करना है, सृजनात्मक होना है, सृजन करना है, हार्ड वर्क करना है। जो कुछ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो आप मैनिफेस्ट करेंगे, पर इसके लिए आपको स्वयं पर काम करना पड़ेगा, आध्यात्मिक रूप से आगे बढ़ना पड़ेगा, नेचर से जुड़िए। डिवाइन कहते हैं आप ईश्वर के अंश हैं, ईश्वर से जुड़े हैं। अवेयरनेस में आइए, जागिए, स्वयं जागिए और दूसरों को भी जगाइए। अपने क्रिएटिव पार्ट पर काम कीजिए, उसे समय दीजिए, उस सत्य से जुड़िए, क्योंकि जब आपकी आत्मा जागृत होगी तो आप उस पर्पस को पहचानेंगे, उस उद्देश्य को जानेंगे जिसके लिए आप इस धरती पर आए हैं। इसके लिए जब आप अपने टैलेंट पर, अपने स्किल्स पर काम करेंगे, सृजन करेंगे, तो आप बहुतों के लिए आशीष व उद्धार के कारण बनेंगे, उनकी सेवा में प्रयोग किए जाएंगे और स्वयं मदर अर्थ को भी सर्व करेंगे।
तो इस प्रकार नंबर थ्री जब आपको बारंबार रिपीटेड दिखाई देते हैं, विशेषकर 333, ये एक ऐसा महत्वपूर्ण नंबर है जो आपको डिवाइन से जोड़ता है। और डिवाइन स्वयं कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, तुम्हारे आसपास हूं, तुम प्रोटेक्ट हो, मैं तुम्हारे लिए कार्य कर रहा हूं। ये एंजेलिक नंबर हर किसी को दिखाई नहीं देते, जो चोजन वन होते हैं, चुने हुए होते हैं, डिवाइन उन्हीं को ये नंबर दिखाते हैं और एंजल्स के माध्यम से अनेक प्रकार के संदेश आप तक भिजवाते हैं। यहाँ पर आपको अवेयरनेस में आने की ज़रूरत है, स्वयं के विचारों को पहचानने की ज़रूरत है कि आखिर डिवाइन आप तक कौन सा संदेश भिजवा रहे हैं, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। जब कभी आपको ये नंबर दिखे तो डिवाइन को थैंक्स कहिए, अपने एंजल्स को, अपने स्पिरिट गाइड, अपने एसेंडेंट मास्टर को थैंक्स कहिए और उनसे कहिए कि वो आपको बताए कि वो आप तक कौन सा संदेश भिजवाए हैं, ऐसी कौन सी योजना है। और कुछ समय के बाद आपको किसी न किसी माध्यम से वो जवाब मिल जाएगा। तो इस प्रकार आप ब्लेस्ड हैं कि आपको इस प्रकार के रिपीटेड नंबर दिखाई देते हैं और इसके द्वारा आप डायरेक्ट यूनिवर्स से कनेक्ट होते हैं और उनसे बात कर सकते हैं। ज़रूरत है कि संसारिकता के भाव से अपने आप को थोड़ा अलग करके डिवाइन की आवाज़ को सुने, क्योंकि संसारिकता का जो शोर है बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन जो डिवाइन की आवाज़ होती है वो कम होती है, धीमी होती है। उस धीमी आवाज़ को ही सुनना है, तभी आपको समझ में आएगा कि आखिर डिवाइन, आपके एंजल्स आपसे क्या कहना चाहते हैं, ऐसी कौन सी बात है जो आप तक पहुंचाना चाहते हैं। तो प्रियो, आज मैंने इन एंजेलिक नंबर के द्वारा इसके अर्थ को बताया। होप सो कि आपको मदद करे। तो प्रियो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली को हार्दिक शुभकामनाएं। पॉजिटिव रहे, खुश रहे, आप सबों की जर्नी पूरी हो।